मित्रों, बच्चे, बूढ़े और जवान, महिला, पुरुष, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उन सभी को किसी एक सब्जेक्ट से क्या सीखना चाहिए, ऐसे कुछ प्रश्न मैं सोच रहा हूँ। तो Sudarshan Sir, ये ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट से बच्चे, बूढ़े और जवान सबको, चाहे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, उसको क्या सीख लेनी है?
सर ऐसे तो मतलब हर टॉपिक एक लर्निंग दे देता है, बट पता नहीं एकदम ये क्वेश्चन जैसे आपने पूछा तो मेरे दिमाग में एक टॉपिक आता है, इन्वायरमेंट में हम पढ़ते हैं, आ, दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है बायो एक्यूमुलेशन जिसको हम हिंदी में कहते हैं जैव संचयन, और एक होता है बायो मैग्निफिकेशन जिसे हम हिंदी में कहते हैं जैव संवर्धन। जैसे मान लो हमेशा एक फूड चेन को यदि हम लोग देखें तो पोषक स्तर होते हैं, मतलब ट्रॉफिक लेवल होता है कि भाई घास को डियर ने खाया, फिर डियर को लॉयन ने खाया, मतलब सब एक दूसरे से कनेक्टेड है, एक भी गायब हुआ तो डिस्टर्ब होगा। अब आप इमेजिन करो कि ऐसे ही एक पूरा पानी का इकोसिस्टम है, पानी में बहुत सारी मछलियाँ हैं, छोटी मछलियाँ, बड़ी मछलियाँ और बड़ी फिर मछलियाँ, तो नीचे जितना होगा उनकी क्वांटिटी बहुत रहेगी, शार्क जितनी उतनी छोटी मछली कभी नहीं होगी, मतलब उतनी ज़्यादा ही रहेंगी इनफैक्ट, और शार्क कंपेरेटिवली कम रहेंगी। अब ये टॉपिक जो है एक्चुअल में ये है कि जैसे प्रदूषण को हम देखें तो जैसे कहीं इंडस्ट्री में कोई पानी गंदा हो गया और वो पॉल्यूशन अगले वाले उस पर चला गया, फिर उसके बाद वाली ऊपर, मतलब एक प्रॉब्लम मल्टीपल प्रॉब्लम को जन्म दे रही है। एक मछली में यदि प्रदूषण गया तो बड़ी मछली तक उसका असर होगा, और एक बायो मैग्निफिकेशन मतलब ऊपर वाले को सबसे ज्यादा समस्या है क्योंकि उसने सौ मछलियां खाई होंगी तो सौ मछलियों का प्रदूषण उसके अंदर गया। अब ये हमारे हर दिन के जीवन में अब क्या हो गया, आज बीस मिनट बैठा मोबाइल चालू किया, बीस मिनट में मैंने सौ रील देख ली। सौ रील देखने में अब मैं यदि पूछूं कि कल तुमने जितनी रील्स देखी उसमें से तुम्हें क्या कंटेंट याद है, किसी को एक भी नहीं याद होगा, सिर्फ चेहरे के अलावा क्या कोई कुछ भी अर्थ नहीं था।
और सर उसका कोई अर्थ भी नहीं था।
अब दिक्कत ये हुई है कि मैंने ये ऑब्जर्व किया कि हमारा कॉन्सेंट्रेशन पावर खत्म हो रहा है इसमें, कि कोई भी चीज़ मैं देखता हूँ तो मैंने ध्यान ही नहीं लगा पाता।
हम्म। हम्म।
स्पेशली लर्नर्स, बच्चे जो हैं, जो भी पढ़ रहे हैं उसको एक रील की तरह कंसीडर कर रहे हैं, थोड़ा देखा कल पढ़ लिया, परसों पढ़ लिया, फिर परसों का पूछूंगा तो प्रॉब्लम। जिस तरह से प्रदूषण एक्चुअल में प्रकृति में जा रहा है, वैसे मुझे लगता है ये सर सोशल मीडिया का गलत तरीका से यदि कोई व्यक्ति यूज़ कर रहा है तो उसके जीवन में भी वो पहुंच रहा है, तो थोड़ा सा हमें सतर्क रहना चाहिए।
मतलब वो जहर ही है और आप पे सबसे ज़्यादा वो हावी हो रहा है जहर।
तो जहर सिर्फ इंसान में ये पानी वगैरह के थ्रू नहीं जा रहा है, सांस के थ्रू नहीं जा रहा है, वो खुद भी फिजिकली भी जहर ले रहा है अपने अंदर।
बहुत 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 अच्छी बात। हम्म।
स्क्रीन के बहुत गहरी बात करी सर आपने। Pratik Sir, आप हिस्ट्री पढ़ाते हैं, अब वैसे तो सीखने को बहुत कुछ है, पर ऐसी कौन सी की चीज़ें हैं जो बच्चे, बूढ़े और जवान सबने याद रखनी है, क्या सबक लेना है?
सर ऐतिहासिक दृष्टिकोण से एक दर्शन मुझे सबसे ज़्यादा, मतलब मैं उसको मानता भी हूँ और थोड़ा बहुत उसको और भी समझने की कोशिश हो रहा, वो है अनेकांतवाद। एक ऐसा दर्शन जो कहता है कि रियलिटी, सच्चाई के बहुत सारे परसेप्शंस हो सकते हैं।
समाज के तौर के ऊपर, संस्था के तौर के ऊपर, व्यक्तिगत लेवल पे या प्रोफेशनल लेवल्स के ऊपर भी जो हम लोगों के साथ जुड़ते हैं, बहुत आयाम हमारे अलग अलग प्रकार के रिलेशंस होते हैं, तो डिसएग्रीमेंट होती है, तो एक सही होता है एक गलत होता है। वेरस जैनिज्म ये कहता है, अनेकांतवाद ये कहता है कि भाई वो भी सही हो सकता है, आप भी सही हो सकते हो, एक बार ढाल के देखिए, समझ के देखिए, इससे बहुत चीज़ें सीखने की आवश्यकता है।
हम्म।
डिसएग्रीमेंट्स को कैसे कोर्डियली सॉल्व किया जा सकता है, एक तो पहली चीज़ तो वो है। दूसरा, इतिहास में एक चीज़ तो बड़े बड़े साम्राज्य, राजे रजवाड़े टूटे हैं उनके आचरण के कारण, कैरेक्टर के कारण। और मुझे लगता है कि कैरेक्टर बिल्डिंग, मतलब हमारे सिलेबस में इतिहास में हम इवेंट्स तो सिखा देते हैं, तारीख तो सिखा देते हैं, पर कैरेक्टर बिल्डिंग हम नहीं समझा पा रहे हैं। आप जितने राजे रजवाड़े देख लीजिए, आचरण के कारण उनका पतन हुआ है। वो चाहे अनैतिक संबंध हो उनके, लड़ाई के तौर के ऊपर कभी कभी we will see कि एरोगेंसी दिखाना हो। इंडिया की हिस्ट्री के अंदर एक दर्शन या एक विजन बहुत चलता है जिसे हम लोग कहते हैं पानीपत सिंड्रोम।
वो क्या है?
एक ऐसा सिंड्रोम जहां आउटसाइडर्स इनसाइडर्स के ऊपर भारी पड़ गए, इरिस्पेक्टिव ऑफ बाहर के जो शासक अटैक कर रहे हैं उनके पास सेना के नंबर्स कम थे। जैसे आप मराठास और अब्दाली को देख लोगे तो मराठास वर गुड फोर्स 1761 में, उसके पहले इब्राहिम लोधी और बाबर को देखो 1526 में, उसके बाद भी अफगान और मुगल्स की कॉन्फ्लिक्ट में पानीपत सिंड्रोम में एक चीज़ समझ में आ रही थी, वो थी एरोगेंसी, कि शासक जो इनसाइडर था, मतलब यहाँ का स्थानिक जो भी इब्राहिम लोधी हो या हेमू विक्रमादित्य जो उस टाइम पे अफगान फोर्स को लीड कर रहे थे, मराठास की तरफ से सदाशिवराव भाऊजी।
हम्म।
इतिहास में हमें ये भी सीखना है कि ये सब अच्छे लीडर्स हुआ करते थे, ऐसा मिलिट्री स्किल्स बहुत थी, पर मिलिट्री स्किल्स के साथ कॉम्बिनेशन था एरोगेंसी का, and that costed him the empire and the life, and it changed the course of history.
मतलब एक चीज से आप कुछ सब चीज बदल नहीं सकते, आपके पास बहुत सारे गुण होने चाहिए।
There are qualities, this are the qualities. Character, किसी के पास अच्छा कैरेक्टर था पर मिलिट्री स्किल्स नहीं थी, मिलिट्री स्किल्स थी पर लीडरशिप में प्रॉब्लम हो गई, सबको साथ में नहीं ले, या कहीं कहीं एरोगेंस आ गई।
मतलब मतलब सर मुझे तो जो समझ आया इतनी पूरी कहानी से वो ये आया कि एक टीचर होने के नाम पे सिर्फ आपको ये नहीं कि मुझे सिर्फ आता है तो मैं समझा दूंगा। आज के हिसाब से मुझे लगता है कि ये जितनी टेक्नोलॉजी उसमें भी हमें अपग्रेड होना पड़ेगा, उसके साथ साथ हमें पावर पॉइंट बनाना भी आना चाहिए, हमें थोड़ा डिज़ाइनिंग पार्ट भी आना चाहिए, चीज़ों को समझाने के तरीके भी आने चाहिए जैसे आप अक्सर करते रहते हैं। तो सारे गुण होने चाहिए, सर्वगुण संपन्न I think तभी कॉन्सेप्ट निकला है।
और सर्वगुण संपन्न इतिहास भी ये कहता है कि कोई सर्वगुण संपन्न नहीं होगा, पर वो गुण को गेन करने के लिए प्रयत्न करेगा।
नहीं, कुछ तो गेन करना, हाँ ऐसा।
एफर्ट्स शुड मैटर.
और ये सर बहुत गहरी आपने बात करी, अनेकांतवाद और दूसरे का पर्सपेक्टिव देखना। अब जैसे कोई दादाजी हो तो अपने बच्चे को बहुत ज़्यादा प्यार दुलार करे और आदतें बिगाड़े, चॉकलेट खिलाइए वो, और फिर फादर या बेटा जो है वो कहे कि नहीं आप ये मत करो, then they are not unable, मतलब able to appreciate each other's perspective.
<laughs>
या उसी तरह सासू माँ और लोगों के बीच कुछ चलता हो तो मेरा ये कहना है कि
सही पकड़े हो सर।
जॉइंट फैमिली सिस्टम आज की तारीख में इंडिया में टिकी हुई है सर, उसके पीछे का कारण ही अनेकांतवाद।
करेक्ट।
हाँ।
Anuj Sir, आप क्या सोचते हैं, मतलब आपने जो पढ़ाया है, जो सब्जेक्ट फॉलो कर रहे हैं हिस्ट्री आर्ट कल्चर, क्या उसमें बच्चे बूढ़े और जवान सबको उसमें से सीख लेनी?
सर तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को 1757 को प्लासी का युद्ध हुआ और प्लासी के युद्ध ने भारत की पूरी काया पलट दी।
जी।
मतलब ब्रिटिश का कंट्रोल वहां से, नियंत्रण वहां से शुरू हो गया। अब राजा था बंगाल का सिराजुद्दौला। अब सिराजुद्दौला जो बंगाल का नवाब था उसके पीछे पूरी भूमिका सेटिंग बना रहे थे उसका जो सेनापति था मीर जाफर, घसीटी बेगम जो उसकी मौसी थी, और जो बंगाल के बड़े बड़े रिच बैंकर्स थे, वो पूरी भूमिका बना रहे हैं कि इसको हमको हटाना है।
जी।
सत्रह सौ छप्पन से वो प्लानिंग चल रही थी और सत्रह सौ सत्तावन में वो एग्जीक्यूट हुई। अब सिराजुद्दौला को बीच में ऐसा कहा जाता है कि एक बार पता लग गया था कि मीर जाफर जो है, जो सेनापति है सिराजुद्दौला का, वो अंग्रेजों से जाके मिलने वाला है।
हम्म।
अब सिराजुद्दौला एक नवाब के तौर पे, वैसे वो बड़ा गुस्सेल था, लेकिन एक नवाब के तौर पे अब वो उसको बुला रहा है और समझा रहा है, अपने नाना का वो वास्ता दे रहा है कि तू तो मेरे नाना का इतना बड़ा मित्र था, अरे तू मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकता है, ऐसे वो उसको भावनाओं में करने लगा।
जी।
जबकि एक राजा का कर्तव्य ये होना था कि जब उसकी तरफ से पहले ही ऐसा हो गया है कि अविश्वास जाग चुका है, तो उसको उसको दंडित करना था, ताकि उसकी मौसी और बंगाल के जितने भी बड़े बड़े लोग थे उनमें एक आतंक पैदा हो जाता कि भाई इसके खिलाफ हम नहीं जा सकते राजा के तौर पे।
बिल्कुल।
और फिर वही हुआ सर, उसने मान ली, नाना का दुलार दिया, मीर जाफर ने कह दिया नहीं करूंगा, और बाद में तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को पूरी फौज जाके अंग्रेजों के साथ मिल गई और सिराजुद्दौला हार गया, भारत का इतिहास परिवर्तित हो गया, ब्रिटिश ने भारत का कंट्रोल ले लिया, हमें एक सौ नब्बे साल लग गए उसके बाद स्वतंत्रता ले।
फिर कर दिया।
तो मेरा कहने का मतलब यह है सर कि किसी से आस, किसी के ऊपर आसानी से विश्वास मत करो। और ये लाइफ में बहुत छोटी छोटी चीजें होती हैं सर। उदाहरण के तौर पे कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी ने कुछ भी बोल दिया, आज ये स्ट्रेटेजी चल रही है, कल ये स्ट्रेटेजी चल रही है, परसों मतलब मतलब सर शिक्षा का व्यवसायीकरण हो चुका है
टॉपर्स की
बिल्कुल।
मतलब मैंने ये बुक के बिना ही यूपीएससी क्लियर कर दिया, मैंने पढ़े बिना ही यूपीएससी क्लियर कर दिया।
रखी दो हैं, दो उसके रखे हुए हैं उसने।
सर।
मतलब पहला,
अब ये दिन दूर नहीं है, चौबीस घंटे में कैसे निकालें यूपीएससी, ऐसा वीडियो आए।
मतलब मैंने ये बुक सर ली नहीं है, मैंने पढ़ी भी नहीं, लेकिन उसके दोनों एडिशन रखे हुए हैं। <laughs> अपडेटेड भी रखे
नहीं नहीं, मैंने बिना पढ़े ही यूपीएससी निकाला।
मैंने एक वीडियो देखी सर, उसका थंबनेल था एक दिन में कैसे करें छब्बीस घंटे तैयारी।
हम्म।
अब चौबीस घंटे होते हैं और छब्बीस घंटे पढ़ा।
एक टॉपर थी
डे लाइट सेविंग ऐड कर दिया होगा ना उसने, सेविंग थोड़ा बहुत कहीं वो
हाँ।
वर्किंग प्रोफेशनल, उसने ऐसा बोला कि मैं ऑफिस में छुट्टी जो मतलब रिसेस होती है उसमें पंद्रह मिनट में पढ़ती थी, फिर घर जाके बहुत पढ़ती थी।
स्कैंडिनेविया।
और जो क्लिक बेट बना है वो ऐसा कि मैं सिर्फ पंद्रह मिनट ही पढ़ती
तो वही वही तो है सर, मिस इन्फॉर्मेशन है ना एक तरह से।
<laughs> उतने ही क्लिक हो गए। वही रील रील
अब सर इसका आएगा अगला वर्जन, अब केवल पंद्रह मिनट में ही निकलेगा UPSC, नहीं करनी है सालों साल तैयारी।
कैसे करें
<laughs>
सर? सबने अपना ज्ञान तो दे दिया सब्जेक्ट्स का लेके, पर अब मतलब इकोनॉमी से तो मेरे को समझ ही नहीं बैठता। हाँ इतना बस आता है कि पैसा पैसा दिखता है मुझे ना, मतलब इकोनॉमी मतलब पैसा नहीं, उसके अलावा भी भाई जीवन है, मतलब मैं चाह रहा हूँ ये तो पैसा तो मतलब ठीक है।
हाँ तो वही तो दिखना चाहिए सर। <laughs> हाँ
तो क्या सर आपको क्या लगता है कि आपके सब्जेक्ट से क्या सीख सकता है कोई व्यक्ति?
इकोनॉमी का एक सेक्टर है शेयर मार्केट। शेयर मार्केट में आप पाएंगे कोई भी शेयर ओवर प्राइस्ड हो जाए कि उस कंपनी की जो भी रेवेन्यू है, प्रॉफिटेबिलिटी, उसके मुकाबले बाजार में उसके शेयर का भाव बहुत ऊपर चढ़ गया हो, तो वो कभी ना कभी नीचे गिर जाता है।
हम्म।
और वो नहीं गिरेगा तो कुछ लोग शॉर्ट सेलिंग वगैरह कर करके उसको नीचे गिरा के रहेंगे। Same thing also applies in life. तो खैर जो आप, आपको कभी ये लगे कि कोई बहुत ज़्यादा फुदक रहा है, हवा में उड़ रहा है, तो उसमें आपने अपना स्टेबिलिटी खोना नहीं है, क्योंकि वो नीचे गिरा है, गिर ही जाते। चाहे वो फॉर एग्जाम्पल बीच में 2016 में UPSC का पेपर आया तो उसमें कीवर्ड स्ट्रेटेजी, मेटा कीवर्ड कि अगर कोई स्टेटमेंट में लिखा है this is the highest mountain, तो क्योंकि हाईएस्ट वर्ड है इसलिए गलत ही होगा, ऐसा सब किया। और उसके चलते कुछ गैस मास्टर हैं वो यूट्यूब पे मतलब छा गए, वो मतलब बन गए बड़े। पर स्वाभाविक है ऐसी स्ट्रेटेजी चलती नहीं, UPSC ने शॉर्ट सेलिंग करवा करवा के अब वो सवाल ही बंद कर दिए और उसके उल्टा पेयर प्रकार के क्वेश्चन आते हैं जिसमें तुक्के काम नहीं।
गजब का कनेक्शन भी।
तो ये सबसे पहली बात है। दूसरा मैं बताना चाहूँ कि इकोनॉमी में हमेशा कंसोलिडेशन होता है। पहले बहुत सारे एयरलाइन कंपनी थे, अभी दो तीन ही बचे, Indigo, Vistara, Air India. Mobile में भी बहुत सारी कंपनियां थी, अब सिर्फ बचा जियो और एयरटेल। तो कंसोलिडेशन होता है, ultimately it is a game of last man standing. तो आपने भी डट के रहना है, आपका UPSC नहीं हो रहा है, कोई दूसरी एग्जाम की आप तैयारी करते रहो, अगर आप सिंसियरली करते हो कुछ ना कुछ हाथ में आ जाए। और यही किसी भी ना किसी प्रोफेशन में भी है, डरना नहीं है। बहुत सारे लोग हैं, मेरा क्या होगा, मैं कहाँ जाऊँगा, आप टक टिके रहो। Over the period of time last man standing है, उसी की इसमें विजय होती है, वही शिखर पे पहुंचता है।
तो आपको ये वीडियो बहुत डेफिनेटली मदद कर रहा होगा, रिलेटेड विद कुछ ऐसे डाउट्स रहते हैं अक्सर। सो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर मुझे बताना। और Unacademy ने अब UPSC की तैयारी को बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल बना दिया है। पंद्रह महीने का सब्सक्रिप्शन सिर्फ twenty four thousand triple nine में, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर, सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स आपको सब मिलेंगे जिनका बहुत अनुभव है सब्जेक्ट का, आपके लिए पूरी जर्नी को बहुत आसान कर देंगे। तो इस सब्सक्रिप्शन को आप लीजिए, जो कि सत्रह जुलाई से इसका प्राइस भी हाइक हो रहा है, और पूरी अपनी तैयारी को बेस्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। साथ में बीस इक्कीस तारीख में इस जुलाई में आपको अनअकैडमी समिट भी होने जा रहा है, और इस समिट के मदद से आप लोग जो लेजेंडरी लोग हैं उनके भी वीडियोस देखेंगे, टॉप एजुकेटर्स के भी वीडियोस जो है आपकी क्लासेस रहेंगी, सो उनसे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, इस एग्जाम को और समझने को मौका मिलेगा। सो उसको भी आप एनरोल करिए, बिल्कुल फ्री हैं वो सेशंस। और अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन आप ज़रूर लें, अपनी पूरी तैयारी को समय से कंप्लीट करें बिना कोई टेंशन के, बढ़िया से सारी चीज़ें कवर होंगी। You can use this code S G Y T one zero. Let's crack it.
Unacademy. Let's crack it.